दीदी देखो, मुझे मनीष अंकल ने ये टॉय दिया। इसको जितना भी घुमाए इसकी नीडल सीधी ही रहती है।
आर्या, ये टॉय नहीं, ये compass है।
compass बॉक्स इतना छोटा, ये खुलता कहाँ से है दीदी?
अरे आर्या, compass बॉक्स नहीं, compass यानी दिशा सूचक यंत्र, और इसे गुजराती में होका यंत्र भी कहते हैं।
होका यंत्र। दीदी कितना भयानक नाम है होका यंत्र, जैसे कि कोई बॉम्ब हो। अमेरिका ने ईरान पर 2 होका यंत्र फेंके, 10 लोग की मौत और 20 लोग घायल।
अरे आर्या बस, स्टॉप your drama.
पर दीदी आप ये तो बताओ कि इसकी सुई सीधी क्यों रहती है?
आर्या वो मैं बताती हूँ, पर पहले तुम ये बताओ कि अर्थ का सबसे बड़ा magnet कौन सा है?
दीदी मैंने एक दिन स्कूल में इतना बड़ा magnet देखा था, शायद वही होगा।
नहीं आर्या, अर्थ का सबसे बड़ा magnet अर्थ खुद है।
अर्थ एक magnet है?
हाँ आर्या, इसलिए तो ये सुई सीधी रहती है क्योंकि ये magnet से बनी है और अर्थ भी एक बड़े magnet की तरह काम करता है। तो उसका जो साउथ magnetic पोल होता है वो magnet के नॉर्थ पोल को अट्रैक्ट करता है और उसका जो नॉर्थ magnetic पोल होता है वो magnet के साउथ पोल को अट्रैक्ट करता है। और इसका मेन यूज भी यही है, डायरेक्शन बताना।
दीदी सपोज।
आर्या वो सपोज होता है, सपोज नहीं।
हाँ सपोज,
आगे तो बोलो।
हाँ अगर किसी के पास ये ना हो तो
हाँ तो आर्या उसमें क्या हुआ, ये तो हम खुद भी बना सकते हैं।
खुद भी बना सकते हैं।
हाँ आर्या, उसके लिए सिर्फ हमें एक magnet, नेल, बॉटल कैप और पानी चाहिए।
तो दीदी चलो ना बनाते हैं।
हाँ ये हमारे चैनल पे ही बनाते हैं।
हाँ दीदी,
हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है आयुषी।
मैं हूँ आर्या,
Welcome to the scientific show.
जिसका नाम है AYU AND ARU experiments.
तो फ्रेंड्स, इस एक्सपेरिमेंट के लिए हमें चाहिए एक magnet. ये magnet को हमने हमारे पुराने लाउड स्पीकर से निकाला है और उसके पोल्स मार्क कर दिए हैं इस बार magnet की मदद से। इसका जो नॉर्थ पोल है वो जिस पोल को अट्रैक्ट करेगा वो साउथ पोल होगा और इसका साउथ पोल जो पोल को अट्रैक्ट करेगा वो नॉर्थ पोल होगा। और हमें चाहिए नेल्स। आप नेल्स की जगह निडल भी यूज कर सकते हैं, बॉटल कैप्स और पानी। तो पहले हम पानी को इस बोल में निकालें। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हैं हमने मोबाइल में भी compass सेट किया है और यहाँ पे भी एक compass रखा है। तो दोनों में जो नॉर्थ दिखा रहा है उससे हमें पता चला कि ये नॉर्थ है और ये साउथ है। तो उस हिसाब से हम हमारे एक्सपेरिमेंट के लिए ये डायरेक्शन सेट कर देंगे। फ्रेंड्स, अब हम इस कैप को पानी में रखें और अब हम इस नेल को magnet पे 50 to 60 times रब करेंगे एक ही डायरेक्शन में। तो अगर तो अब हम इसे ऐसे रखेंगे। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये भी नॉर्थ टू साउथ फेस कर रहा है। तो फ्रेंड्स, अब हम इसे साउथ साइड घिसेंगे। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हैं इस बार भी ये नॉर्थ साउथ ही दिखा रहा है, लेकिन इसका जो हेड है वो नॉर्थ डायरेक्शन में है, क्योंकि हमने इस हेड को पकड़ के साउथ पोल पे घिसा था इसलिए। और लास्ट टाइम हमने हेड को पकड़ के नॉर्थ पे घिसा था, इसलिए उसका हेड साउथ की साइड था। दिखा गया कितना सिंपल एक्सपेरिमेंट था। अगर हमारे पास compass ना हो तो हम ऐसा खुद भी बना सकते हैं।
हाँ दीदी, बहुत मजेदार था। फ्रेंड्स, देखा आपने, हमने हमारा खुद का होका यंत्र बना लिया।
और आर्य, यहाँ पे एक चीज क्लियर करना बहुत जरूरी है कि अर्थ का जो ज्योग्राफिकल नॉर्थ पोल है वो अगर हम अर्थ को एक magnet की तरह देखें तो वो उसका magnetic साउथ पोल है।
दीदी कुछ समझ में नहीं आ रहा, ठीक से समझाओ ना।
आइए एक काम करो, तुम ग्लोब लेके आओ, मैं तुम्हें उससे ठीक से समझाती हूँ।
हाँ दीदी, मैं भी लेके आई। लो दीदी, मैं ग्लोब ले आई।
तो फ्रेंड्स, ये अर्थ का जो ज्योग्राफिकल नॉर्थ पोल है वो एक्चुअली अर्थ का magnetic साउथ पोल है, तो वो magnet के नॉर्थ पोल को अट्रैक्ट करेगा और साउथ पोल में अपोजिट होगा, इसलिए magnet हमेशा नॉर्थ टू साउथ डायरेक्शन दिखाएगा।
पर दीदी, नॉर्थ का इतना क्या इम्पोर्टेंस है?
आर्या, नॉर्थ डायरेक्शन का इसलिए इम्पोर्टेंस है क्योंकि जो सारे मैप्स होते हैं उसमें नॉर्थ ऊपर की साइड होता है। अगर हम कोई जगह पे हो और हमें नॉर्थ डायरेक्शन पता चल जाए तो हम मैप को इजीली रीड कर सकते हैं।
अच्छा, ऐसा होता है दीदी। तो फ्रेंड्स, आपको भी compass का इम्पोर्टेंस पता चल गया होगा, मुझे तो आज पता चला।
तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
और हाँ, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा।
Bye friends.
Bye friends.